चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। निम्नलिखित संख्याओं को अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में व्यक्त करें, ठीक है। तो ध्यान दीजिए, पहला है 140, 156, 38, 25, 5005, 74, 29, सभी को अभाज्य गुणनखंड विधि से व्यक्त करना है। और इतना बेहतर तरीका से मैं बता दूंगा कि जीवन में कभी भी नहीं भूलिएगा, ठीक है। तीन पीढ़ी तक जरूर याद रखिएगा। तो ध्यान दीजिए, ज़्यादा बोलने की ज़रूरत नहीं है। और अगर आपको कोई भी क्वेश्चन की ज़रूरत होगी तो आप हमें कमेंट कीजिएगा, मैं आपका सहायता ज़रूर करूंगा, कोई भी क्वेश्चन हो। तो एक नंबर में है, पहला है 140 का अभाज्य गुणनखंड विधि के रूप में व्यक्त करना है। तो ध्यान दीजिए किसका निकालना है, 140 का, ठीक है। तो ध्यान दीजिए, तो ध्यान दीजिए 140 का कैसे निकालते हैं। 140 का हो जाएगा, ठीक है, अभाज्य गुणनखंड विधि के रूप में। अचानक कैसे निकाल दीजिएगा, एक चीज़ याद रखिएगा, अंत में जीरो या जोड़ा संख्या रहेगा तो उसको दो से खिलाना है। क्या रहेगा, अंत में जीरो या फिर जोड़ा संख्या। जोड़ा संख्या क्या होता है, सम संख्या, यानी दो चार छः आठ, ठीक है, ये सब चीज़ रहेगा, जीरो दो चार छः आठ रहेगा तो किसको दो से एकदम खिला देना है, ठीक है, यानी दो से भाग लग जाएगा। याद रखिएगा, जीरो दो चार छः आठ यानी सम संख्या जीरो और दो चार छः ये सब संख्या रहेगा तो दो से खिला देना है, ठीक है। उसके अलावा तीन से कब खिलाना है, जोड़ने पर अगर तीन से भाग लग जाए, जोड़ना है पहले, मान के चलिए चार आर एक क्या हुआ पाँच, सबको जोड़े, चार आर एक क्या होता है पाँच, पाँच आर जीरो पाँच ही हुआ, यानी तीन का तीन में अगर पाँच आ जाएगा तो समझ जाइए जोड़ने पर पाँच हुआ ना, तो समझ जाइए कि 140 भी आ जाएगा। इसी प्रकार नियम है, ठीक है। तो ध्यान दीजिए, मैं आगे आपको बताऊंगा, याद रखिएगा। तो जीरो दो चार छः ये सब रहेगा तो किससे खिलाना है, दो से खिलाना है। किससे खिलाना है, दो से खिला देना है, ठीक है, ये वाला दो से खिला देना है। तो अंत में जीरो है तो दो से खिलाते हैं, दो से क्या हो जाएगा, तो दो को यानी 140 को दो से भाग देंगे तो हो जाएगा 70। क्या हो जाएगा 70। या फिर याद रखिएगा, डायरेक्ट अगर आप में इस तरह के गुण है आधा करने का तो आधा कर सकते हैं। 140 का आधा क्या हुआ 70, दो से खिलाने पर आधा करना है। फिर अंत में जीरो है, जैसे खिलाएंगे तो इसका आधा हो जाएगा 35, ठीक है। अब ध्यान देना है कि कौन पड़ा में खाएगा, ठीक है, ये चीज़ ध्यान देना है। तो दो से तो खिला दिए, दो से तो और नहीं खाएगा क्योंकि अंत में जीरो दो चार छः आठ नहीं है, पाँच है, तो दो से नहीं खाएगा। अब तीन से, तीन से क्या बोले खिलाने का, जोड़ने पर, जोड़ने पर अगर तीन से खा जाए तो तीन से खिला देना है। जोड़ने पर तीन से भाग लगे तो ये भी पैंतीस भी तीन का तीन में आ जाएगा। तो पाँच और तीन क्या होता है आठ, तो तीन का तीन में आठ आता है, नहीं आता है तो नहीं खाएगा। अगर पाँच और तीन यानी नौ हो जाता तो तीन का तीन में तो नौ आ जाता है, तो पैंतीस भी आ जाता है, ठीक है, जोड़ने पर, तो याद रखिएगा। तो पाँच और तीन क्या हुआ आठ, तीन का तीन में तो नहीं आता है तो नहीं खिलाना है। अब किससे, चार से तो खिलाना ही नहीं है क्योंकि अगर दो से खाता तो चार से भी ऑटोमेटिक खा जाता है। पाँच से, तो पाँच सत्ते पैंतीस, गुड। अब कौन पढ़ा से खिलाना है, सात से, सात का सात, या फिर आप छोड़ भी सकते हैं यहाँ पर सात एक का सात। कौन विधि से, अभाज्य गुणनखंड विधि। तो लिखते हैं 140 बराबर हो जाएंगे दो गुना दो गुना पाँच गुना सात। इसका मतलब हो गया दो के गो है, ध्यान दीजिए दो के गो है एक दो, तो छोटा ऐसा दो लिख दिए, ठीक है, गुना पाँच के गो है एक गो, तो एक लिख दिए, सात के गो है देख सकते हैं एक गो, तो यहाँ पर लिख दिए एक। यही हुआ इसका आंसर। एक लिखें या ना लिखें कोई भी मतलब नहीं है, ठीक है। तो अगला है, ध्यान दीजिए 156 का निकालना है अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा, ठीक है। तो ध्यान दीजिए, अगर आपको इच्छा होगी तो आप सब्सक्राइब करके लाइक कर सकते हैं, नहीं तो वीडियो देखते देखते फिर आप भूल सकते हैं, ठीक है। लाइक सब्सक्राइब कर दें। तो 156 का बनाते हैं, ठीक है, 156 का बनाते हैं तो देखना है कि 156 कौन पड़ा में आता है, ठीक है। तो सबसे पहले 156 का निकालते हैं अभाज्य अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा। तो दो से क्यों खिलाए, दो से, क्योंकि अंत में छः है तो ये भी आ जाएगा, ठीक है। तो 156 का आधा हो जाएंगे, कितना हो जाएंगे, अठहत्तर, अठहत्तर हो गया। अब फिर दो से, दो से खिलाएंगे यानी दो से भाग देंगे तो हो जाएगा अड़तीस, ओह सॉरी दो, दो दूना के दो तिया छः और एक बच गया, दूना में अठारह, यानी कितना हुआ उनचालीस हो जाएगा, ठीक है। यानी दुक्का दो में दो से अठहत्तर को यानी भाग दे सकते हैं आप। अगर दिक्कत होगा ना तो अठहत्तर को क्या करना है, दो से भाग दे देना है। अठहत्तर को क्या करना है, दो से भाग दे देना है, तो उनचालीस आ जाएगा। भागफल क्या आ जाएगा, उनचालीस, यही तो उनचालीस यहाँ लिख देना है। आप किससे, दो से नहीं खाएगा क्योंकि अंत में नौ है, क्या बोले, जीरो दो चार छः आठ रहेगा तो दो से खिलाना है, तो नौ है तो दुक्का दो से नहीं खाएगा। तीन का तीन से खाएगा या नहीं, तो कैसे, इसका जानकारी पहले जोड़ना है। नौ और तीन क्या हुआ, बारह, नौ और तीन क्या हुआ, बारह, तो बारह क्या तीन का तीन में आता है, हाँ तीन का तीन में बारह आता है, तीन चौके बारह, तो समझ जाइएगा कि उनचालीस भी तीन का तीन में आ जाएगा। पहले नौ और तीन क्या हुआ, बारह। अब ये मत सोचिए बारह तो दुक्का दो में आता है खिला दिए, नहीं, ऐसा नहीं करना है। दो से तो खाने का नियम हम बता दिए हैं कि जीरो दो चार छः आठ रहेगा तो दो से खिलाना है, जब नहीं खाया तो इसमें क्या है। अब तीन से खिलाने का तरीका बताएं, नौ और तीन क्या हुआ, बारह, अब दो से नहीं खिला देना है, अब तीन से ना चेक कर रहे हैं तो तीन से ही आपको चेक करना है। तो तीन का तीन में बारह आ जाता है तो इसका मतलब उनचालीस भी आ जाएगा। तो तीन, तीन एका तीन और तीन तिया नौ, यानी तेरह बार में आ गया, तो तेरह एका क्या हो गया, तेरह, यानी एक बार में हो गया। इसका मतलब हो जाएगा एक सौ छप्पन बराबर आ जाएंगे, क्या क्या आए, दो दो तीन तेरह, यानी दो गुना दो गुना तीन गुना तेरह।
इसका मतलब हो गया दो के गो दो गो, तीन हो गया एगो और तेरह हो गया एगो, यही होगा इसका आंसर। अब क्या है, ध्यान दीजिए अड़तीस पच्चीस, ध्यान दीजिएगा अड़तीस पच्चीस को खिलाना है, तो ध्यान दीजिए, तो यहाँ पर लिख दिए हैं अड़तीस पच्चीस, ठीक है। तो अड़तीस पच्चीस को खिलाने के लिए अड़तीस पच्चीस तो लिख दिए, ध्यान दीजिएगा इसमें, ठीक है, बड़ा है लेकिन हल्का है तो ध्यान देना है। कौन पढ़ा से खाएगा जी, अंत में जीरो दो चार ये सब रहता तो क्या हो जाता है, यानी कि जोड़ा संख्या रहने से यानी दो से खा जाता, तो अंत में जीरो दो चार तो है नहीं, पाँच है, यानी पाँच यहाँ से नहीं मिलता। अब देखना है जोड़ कर देखेंगे, पाँच दो सात, सात आठ पंद्रह, पंद्रह और तीन क्या हुआ अट्ठारह, अब अट्ठारह हुआ, सभी को जोड़े तो हुआ अट्ठारह। तो अब चेक करना है कि तीन का तीन में अठारह आता है, हाँ तीन का तीन में अठारह आता है, यानी कि अड़तीस सौ पच्चीस भी तीन का तीन में आएगा तो आएगा, ऐसा मैं ट्रिक बता दिया हूँ, ठीक है। तो ध्यान दीजिए तीन एक का तीन, आप भाग दे सकते हैं, ठीक है, इस तरह से आपको समझ में नहीं आता है तो अड़तीस पच्चीस को आप तीन से भाग दीजिएगा ना, तो आ जाएगा तेरह सौ यो अड़तीस तीन दूना के छः, यानी बारह सौ पचहत्तर, क्या हो जाएंगे बारह सौ पचहत्तर। अब कौन पड़ा से सात पाँच, सात पाँच बारह, तेरह चौदह एक पंद्रह, पंद्रह हुआ जोड़े तो सबका हुआ पंद्रह, यानी तीन का तीन में पंद्रह आता है, तो बारह सौ पचहत्तर भी तीन का तीन में आना है तो आना है। तो क्या करना है, तीन से खिलाएंगे तो हो जाएगा चार सौ बीस, तीन से खिलाएंगे तो हो जाएगा चार सौ बीस पच्चीस, यानी कि हो जाएगा चार सौ पच्चीस। अब पाँच से खिलाएंगे तो हो जाएगा, ध्यान दीजिए पाँच से खिलाएंगे तो हो जाएगा पचासी, अब आठ पाँच तेरह, ठीक है पाँच है तो यानी पाँच से खिलाएंगे तो हो जाएगा सत्रह पच्चे पचासी, सत्रह पच्चे पचासी हो गया। अब सत्रह से खिला देना है, सत्रह एका सत्रह, क्योंकि अब देखें चार दो छः, चार आता नहीं है तो नहीं खिलाना, चार से तो खिलाना ही नहीं है, क्योंकि दो का दो में जो खाता है तो चार का चार में भी ऑटोमेटिक खाएंगे, ठीक है। अंत में पाँच रहेगा तो पाँच से ऑटोमेटिक खा जाते हैं, इसमें भी पाँच है तो पाँच से खा गए। अब सत्रह है, सत्रह कोई भी पढ़ा से नहीं खाएगा, ये तो अलग संख्या है, ठीक है। सत्रह हुआ, उन्नीस हुआ, तेईस हुआ, कोई पढ़ा में नहीं आता है ये सब, ठीक हुआ। ग्यारह हुआ तो वो ग्यारह से ही खाएंगे, तेरह का ते, अगर तेरह रहेगा तो तेरह बार में ही खा जाएंगे, तेरह से खा जाएंगे। सत्रह तो सत्रह है तो सत्रह एक का सत्रह हो गया, यानी कि बराबर हो जाएंगे तीन गुना तीन गुना पाँच गुना पाँच गुना, आप लिख सकते हैं सत्रह, ठीक है। नहीं हटा यहाँ पर तो आप लिख दीजिएगा बराबर तीन के गो है दो गो, तो दो लिख दिए, पाँच के गो हुआ दो गो, सत्रह के गो हुआ एक गो, तो लिख दिए यही होगा इसका आंसर। इसी तरह से बनाना है चौथा नंबर का हिसाब है पाँच हज़ार पाँच, यानी कि अंत में पाँच है तो इसका इसका साफ जाहिर है कि वो पाँच से खा जाएंगे, तो पाँच से खाएंगे तो हो जाएगा पाँच एक का पाँच, जीरो है तो जीरो, जीरो है तो जीरो, पाँच का पाँच, पाँच का बार में एक बार में। अब कौन पड़ा से खाएगा चेक कर लेते हैं, सात का सात में आता है, पाँच से छः से तो नहीं आएगा, सात का सात से हाँ आ जाएंगे, ठीक है, सात का सात में आ जाएंगे, सात से खिलाएंगे तो हो जाएगा एक सौ तैंतालीस, एक सौ तैंतालीस हो गया। अब ग्यारह बार से खिला देते हैं, ग्यारह का ग्यारह जो है हो गया तेरह बार में, तो तेरह एका तेरह यहाँ पर हो चुका है, तेरह एका तेरह। तो लिखते हैं पाँच हज़ार पाँच बराबर पाँच गुना सात गुना ग्यारह गुना तेरह हो गया। सब तो एक एक बार है, यानी सब में एक एक भी लगा दीजिए या फिर यहाँ भी आंसर आप छोड़ सकते हैं। पाँच सात ग्यारह तेरह बार में खा गया, ठीक है। तो चलिए चौहत्तर उनतीस खिलाते हैं। चौहत्तर उनतीस यानी कि दुक्का दो में तो आएंगे नहीं, सात चार ग्यारह बारह तेरह, तेरह और नौ हो गया सात बाईस, यानी तीन का तीन में नहीं आता है, तो चार का चार में भी नहीं आएगा, पाँच का पाँच में भी नहीं आएगा, छः का में भी नहीं आएगा। सात से देख लेते हैं, सात का सात में भी सात से भाग देते हैं तो नहीं आता है, ठीक है। आठ से भी नहीं आता है, तो यानी कि आठ नौ से भी तो नहीं आएगा, दस से भी नहीं आ रहा है, ग्यारह से चेक कर लेते हैं, ग्यारह से भी नहीं आ रहा है, ठीक है, बारह से भी नहीं आ रहा है, तेरह के तेरह से भाग देकर देख लेते हैं इसको, ठीक है, तो तेरह से भी भाग देते हैं तो नहीं आ रहा है, चौदह से भाग देते हैं, चौदह से तो लगेगा ही नहीं, क्योंकि दुक्का दो में, में अगर दुक्का दो में आता तो चौदह के चौदह में इससे क्या सवाल है, ठीक है। चौदह पंद्रह में भी नहीं, सत्रह से आ रहा है, ठीक है, तो सत्रह से भाग दिए तो आ गया इसका यानी कि चार सौ सैंतीस। अब पीछे नहीं जाना है कि सत्रह में आ गए हैं तो अब एक बार दुक्का दो से खिला देंगे, नहीं, पंद्रह के पंद्रह से खिला देंगे, नहीं, अब अट्ठारह से चेक करना है, तो अट्ठारह के अट्ठारह में भी ना आया, ना सत्रह के सत्रह में, उन्नीस का उन्नीस में चेक कर लेते हैं पहले, चार पाँच, चलिए उन्नीस का उन्नीस में आ गया, ठीक है, उन्नीस का उन्नीस में तेईस बार में आ गया, ठीक है। अब क्या होगा, आप यहाँ भी छोड़ सकते हैं या तेईस से आप खिला सकते हैं, तो हो जाएगा चौहत्तर उनतीस बराबर हो जाएंगे सत्रह गुना उन्नीस गुना तेईस। इस तरह बनाइएगा। और अगर आपको कोई भी वीडियो की ज़रूरत होगी तो आप हमें कमेंट कीजिएगा, मैं आपका सहायता ज़रूर करूंगा। अगला मैं बता रहा हूं और भी है, छियानवे का एक सौ बीस का अगर बनाना है तो एक सौ बीस का मान के चलिए बना देते हैं, ठीक है। एक सौ बीस का बनाएंगे तो दो से हो जाएगा साठ, दो से क्या हो जाएगा तीस, दो से पंद्रह, अब तीन का तीन में आ जाता है पंद्रह, तीन पचे पंद्रह, पाँचे का पाँच हो गया, ठीक है। इससे कि एक सौ बीस का जो हुआ क्या क्या हुआ, दो गुना दो गुना दो गुना तीन गुना पाँच, यानी दो के गो हुआ एक दो तीन, यानी दो हुआ तीन गो, तीन हुआ एक गो, पाँच हुआ एक गो, यही होगा इसका आंसर। तो अगला हिसाब बताऊंगा तो वीडियो काफ़ी बड़ा हो चुका है, इसलिए अगला हिसाब के लिए आप क्या करना है, सब्सक्राइब करके घंटी दबा दे, ताकि जैसे मैं इसका दूसरा पार्ट बताऊंगा आपको हेड स्क्रीन पर चले जाएंगे। इसलिए आप सब्सक्राइब कर दे। एक सब्सक्राइब, सब्सक्राइब आपका ज़िंदगी बदल सकता है। सब्सक्राइब करने से मेरा कुछ नहीं होने वाला है, बस एक मेरा सदस्य बन जाइएगा। और कभी भी इस चैनल से आपको ये फ़ायदा मिलेगा कि कोई भी क्वेश्चन की ज़रूरत होगी तो आप हमें कमेंट कीजिएगा, मैं आपका सहायता ज़रूर करूँगा। तो इसके लिए आपको इच्छा होगी तो आप सब्सक्राइब करके लाइक कर सकते हैं।